आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको अपने फ़ोन में एक प्रॉब्लम आ रही है, आपके फ़ोन में यहाँ पर lock screen पर नोटिफिकेशन शो नहीं हो रहे हैं, यानी कि lock screen पर नोटिफिकेशन शो नहीं होता है आपको, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को सबसे पहले ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करके आपको एक ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशंस एंड कंट्रोल सेंटर। तो ये ऑप्शन आपके फ़ोन में नोटिफिकेशंस एंड स्टेटस बार के नाम से हो सकता है या फिर आपके फ़ोन में ओनली नोटिफिकेशन के नाम से होगा। तो इस ऑप्शन पे आप क्लिक करिए। इस ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे ऐसा इंटरफेस आएगा और यहाँ पर एक ऑप्शन आप देख सकते हैं lock screen, फ्लोटिंग नोटिफिकेशंस और एक ऑप्शन आएगा बैजेस। तो lock screen के नोटिफिकेशन से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम आ रही है तो lock screen पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा और यहाँ पर एक ऑप्शन आप देख सकते हैं फॉर्मेट। फॉर्मेट के ऑप्शन पे क्लिक करिए। अब आपको दो से तीन ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पर आपका हो सकता है ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट होगा डू नॉट शो या फिर don't show lock screen notifications. तो ऊपर जो आपको दो ऑप्शन मिलेंगे इनमें से कोई ऑप्शन आप सेलेक्ट करिए। शो नोटिफिकेशन एंड कंटेंट, इसमें आपका नोटिफिकेशन आएगा तो उसका कंटेंट भी शो होगा। और दूसरा ऑप्शन मिलेगा show notifications but hide content, तो नोटिफिकेशन शो करेगा बट कंटेंट शो नहीं करेगा। तो इन दोनों में से कोई ऑप्शन आप सेलेक्ट करिए अपने अकॉर्डिंग। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इस टाइप से आपका मैसेज आ जाएगा lock screen पर। अगर कंटेंट हाइड करेंगे तो इस टाइप से आपका ओनली मैसेज शो होगा। इतनी सेटिंग्स करने के बाद बैक आ सकते हैं। अब आपको चेक करना है अगर किसी एप्लीकेशन के lock screen पर नोटिफिकेशन नहीं आ रहे हैं तो हो सकता है यहाँ से ऑफ होंगे यानी कि बंद होंगे, तो आप नीचे स्क्रॉल करके चेक कर सकते हैं। इन सारी एप्लीकेशन के lock screen के नोटिफिकेशन बंद है हमारे फ़ोन में, तो इस पर क्लिक करेंगे और शो नोटिफिकेशंस को आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं और आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अब आपके lock screen पर नोटिफिकेशन शो होने लग जाएंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।